बच्चों, हम क्लास 12 के गणित का अध्याय 13 प्रायिकता प्रोबेबिलिटी का अध्ययन कर रहे हैं। पिछले सेशन में हमने प्रश्नावली 13 विविध प्रश्नावली के प्रश्न संख्या 10 तक के प्रश्नों को हल कर लिया है। बच्चों, आज के इस सेशन में हम प्रश्नावली 13 विविध प्रश्नावली के प्रश्न संख्या 11 से लेकर के प्रश्न संख्या 13 तक के प्रश्नों को हल करते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन 11 और इसको अपन हल करते हैं। अब हमें सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है, उसके बाद में ये विचार करना है कि क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है, अर्थात कौन से मेथड से, बेध से करना है, बर्नौली से करना है या सहप्रतिबंध से करना है, तो ये पता हमें क्वेश्चन को पढ़ने से लगेगा। एक खेल में किसी व्यक्ति को एक न्याय पासे को उछालने के बाद छह प्रकट होने पर एक रुपया मिलता है। कहने का मतलब एक खेल है, अगर उसको क्या करता है, वो पासा उछालता है और पासे पे छह आ जाता है तो उसको एक रुपया मिल जाता है। और अन्य कोई संख्या प्रकट होने पर एक रुपया हार जाता है और उसको एक रुपया क्या करना पड़ता है, देना पड़ता है खेल वाले को, उस व्यक्ति को, उस खेल वाले जो आयोजक है उसको देना पड़ेगा। एक व्यक्ति ये निर्णय लेता है कि वह पासे को तीन बार फेंकेगा। कितनी बार? एक, दो, तीन बार फेंकेगा। लेकिन जब तक, जब भी छह प्राप्त होगा वह खेलना छोड़ देगा। और वो क्या कह रहा है कि जब भी छह हो जाएगा, अगर पहली उछाल में उछालता है छह आ जाता है, खेला नहीं खेलेगा आगे, या पहले में नहीं आया दोबारा आ गया तो वो नहीं खेलेगा, या पहले दो में नहीं आया तीसरे में आ गया फिर नहीं खेलेगा, परंतु वो कितनी बार फेंकेगा, तीन बार ही फेंकेगा, ये यहाँ पे कह रखा है। अब आगे पूछ रहा है कि उसके द्वारा जीती या हारी गई राशि की प्रत्याशा ज्ञात करनी है। अब प्रत्याशा का मतलब माध्य, ये भी ध्यान रखिए। अब कहने का मतलब हमें बात यहाँ पे समझ में आ गई कि एक खेल है जिसके अंदर पासा उछालना है, और पासा उछालने पे अगर पासा उछालते हैं छः आ जाता है तो उसको एक रुपया खे, जो खेलता है उसको एक रुपया मिलता है। और यदि छः के अलावा अर्थात अन्य कोई संख्या एक से लेकर के पाँच तक कोई भी नंबर आते हैं तो उसको एक रुपया देना पड़ता है, अर्थात उसका पैसा माइनस लग जाता है, माइनस एक रुपया उसको देना पड़ता है आयोजक को। और एक व्यक्ति ये निर्णय करता है, ये डिसीजन लेता है कि वह पासे को तीन बार उछालेगा। कितने बार उछालेगा? तीन बार। और आगे कह रहा है लेकिन जब भी छह आ जाएगा वह खेल छोड़ देगा, अर्थात खेल बंद हो जाएगा उसका। उसके द्वारा जीती या हारी गई राशि की प्रत्याशा माध्य ज्ञात करना है। तो देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कैसे इसको अपन सोल्व करते हैं ये देखिए। सबसे पहले अपन मानते हैं कि माना यादृच्छिक चर x है, और x क्या है, x अपन ले लेते हैं यादृच्छिक चर जो उसके संभावित मान, तो x अपन मान लेते हैं कि पासे पे छह प्रकट होना, तो पासे पर छह अंक प्रकट होना, ये है x और इसके संभावित मान क्या होंगे? पहली उछाल करता है छः नहीं आता है जीरो, या एक बार में छः आए, एक उछाल तो छः आए, या दो उछाल में छः आए, या वो तीन उछाल कर रहा है तो तीन उछाल में भी क्या आए, छः आए, जीरो आए अर्थात छः न आना, इसका मतलब है कि छः अंक न आना, इसका मतलब एक बार छः आए, तीन बार, इसका मतलब दो बार छः आ गए, और या कहने का मतलब तीन बार भी उसके पास आए छः आ जाए, तीन ही बार उसको उछालना है, ये बात हमें यहाँ पे दी हुई है। तो यहाँ पे ये बात हमें समझने की ज़रूरत थी। तो x के संभावित मान अपने पास प्राप्त हो सकते हैं, संभावित मान जीरो, एक, दो या तीन। अब ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें इनके संगत प्रायिकता लेनी है, अर्थात x बराबर जीरो पे प्रायिकता लेनी है, प्रायिकता x बराबर वन पे लेनी है, इसी प्रकार प्रायिकता x बराबर दो पे और इसी प्रकार प्रायिकता x बराबर तीन पे। क्यों लेनी है, क्योंकि माध्य निकालना है। पहली बात तो यहाँ पे माध्य है, इसलिए ये तो पता लग गया कि क्वेश्चन में करना क्या है, माध्य निकालना है, ये बात हमें यहाँ पे दे रखी है, इसलिए यहाँ से अपन पता लगा लेंगे कि माध्य निकालेंगे। और माध्य का क्या फॉर्मूला होता है, x, x होता है यादृच्छिक चर और उसकी संगत प्रायिकता। तो हम यादृच्छिक संभावित मान कौन से लेते हैं, जीरो, एक, दो और तीन, और यहाँ पे अपन क्या लेते हैं, उनकी संगत प्रायिकता। तो इस प्रकार से हमें x और px अर्थात संगत प्रायिकता हमें मिल जाएगी। फिर हमें फॉर्मूला आता है, उस फॉर्मूले में अगर मान रख देंगे जीरो, एक, दो, तीन और इनके संगत प्रायिकता निकाल लेंगे तो माध्य जो होता है, माध्य, और इसी को अपन प्रत्याशा बोलते हैं और इसको अपन म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और वो होता है सिग्मा आई बराबर वन से एन एक्स आई और संगत प्रायिकता पी एक्स आई का गुणा और उनका योग करना ही ये क्या होता है, माध्य होता है। अर्थात ये अपने पास यादृच्छिक चर, उनकी संगत प्रायिकता गुणा करेंगे, जोड़ेंगे, गुणा करेंगे, जोड़ेंगे, गुणा करेंगे, जोड़ेंगे, गुणा करेंगे, जोड़ेंगे, वो अपना आंसर आ जाएगा। यहाँ तक बात तो क्वेश्चन के हिसाब से समझ में आ जाती है। अब इसकी बात करते हैं आगे कि आगे यहाँ पे ये दे रखा है, यहाँ पे उसकी बात करेंगे, पर यहाँ पे क्या है कि एक रुपया मिलता है छह आने पे, और इसके अलावा जो आता है तब उसको क्या करना पड़ता है, एक रुपया देना पड़ता है, उसका माध्य निकालना है। तो देखिए, तो माध्य किसका निकालना है, यहाँ पे पैसे का माध्य निकालना है, क्योंकि उसने दिया उसके द्वारा जीती या हारी गई राशि का प्रत्याशा ज्ञात करना है। तो देखिए इसको अपन इस प्रकार से सोल्व कर लेते हैं। तो अपन बात करते हैं कि पहली उछाल में छह अंक की आने की घटना। मान लेते हैं कि पहली उछाल में ही उसके छह आ जाएगा और छह आते ही खेल खत्म हो जाएगा, जैसे ही छह आया वो खेल नहीं करेगा। मैक्सिमम वो कितनी बार फेंकता है? तीन बार फेंकता है। ये क्वेश्चन में हमें दे रखा है। तो यहाँ पे प्रायिकता निकालेंगे। प्रायिकता पहली उछाल में छह अंक आना, हमें इसकी प्रायिकता निकालनी है। और हम ये भी जानते हैं कि जो पासा है इस परीक्षण के सैंपल स्पेस, पासा उछालते हैं तो इस परीक्षण के सैंपल स्पेस होते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और छः आना अपने फेवर में एक और कुल कितनी है छः, तो ये अपनी प्रायिकता हो जाएगी एक बटे छः। और यहाँ पे पहली उछाल में आ गया तो खेल खत्म हो गया, या अपन बात कर सकते हैं दूसरी के लिए कि पहली उछाल में छह अंक न आना और दूसरी उछाल में छह अंक आना। पहली उछाल में छह आए तो खेल यहीं खत्म हो जाएगा। या दूसरी संभावना क्या है, ये दूसरी संभावनाएं है कि पहली उछाल में तो क्या है छह ना आए और दूसरी उछाल में छह अंक आना। तो इसकी अपन प्रायिकता निकालते हैं। प्रायिकता कि पहली में छह न आना और अर्थात गुणा दूसरी में छह आना, दूसरी में छह अंक आना। तो पहले उछालेगा छह आ गया तो बात यहां पे, या संभावना दूसरी क्या बन रही है, दूसरी संभावना ये बन रही है जिसकी अपन बात कर रहे हैं, प्रायिकता निकाल रहे हैं। तो पहली उछाल में छह न आना तो फेवर में कितनी हो जाएगी पांच, तो इसकी प्रायिकता हो जाएगी, पहले इसकी बात करेंगे तो पाँच बटे छः, या अपन छः आने की प्रायिकता से वन माइनस करेंगे तो भी यही मिलेगा, या यहाँ पे बात करेंगे कि छः न आना तो फेवर में एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच अपने फेवर में हो जाएगी और कुल छः है तो पाँच बटे छः। और दूसरी उछाल में क्या है, दूसरी उछाल में क्या है छः आना और दूसरी उछाल में छः आता है तो एक बटे छः। और ये घटनाएं क्या है, स्वतंत्र है, एक घटना का प्रभाव दूसरी घटना पे नहीं पड़ रहा है, उसकी प्रायिकता पे नहीं पड़ता है, इसलिए स्वतंत्र घटना है, क्योंकि एक बार पासा उछाला उसका प्रभाव दोबारा उछालते हैं तो नहीं पड़ रहा है, इसलिए स्वतंत्र घटना है। इसलिए अपन यहाँ पे ले रहे हैं प्रोबेबिलिटी ए घटना और बी घटना होती है तो ये प्रोबेबिलिटी ए और प्रोबेबिलिटी बी के बराबर होता है जब क्या है स्वतंत्र घटना होती है।
ये अपन जानते हैं। अगर ये घटनाएं स्वतंत्र ना होती है तो प्रोबेबिलिटी ए अपॉन बी, जब बी घटना घट गई तब ए का प्रभाव, अर्थात यहाँ पे प्रोबेबिलिटी हमें पता है ये हो जाता है प्रोबेबिलिटी ए घट जाती है तब उसका प्रभाव पड़ेगा, तो अर्थात ये तो इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा तो ये स्वतंत्र घटना हो जाती है, और इसका प्रभाव पड़ता है अर्थात अपन बात करेंगे प्रोबेबिलिटी ए अपॉन बी, तब ये probability A intersection B upon probability B, ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हो जाती है। और अपन कहते हैं कि बी का प्रभाव, बी घटना की प्रायिकता, अर्थात अपन कह रहे हैं कि दो घटनाएं ए और बी, जो बी घटना के घटित होने का प्रभाव ए घटना के घटित होने की प्रायिकता पे ना पड़े तो स्वतंत्र घटनाएं, जिसको अपन इस रूप में लिख लेते हैं। तो देखिए अपने बात, बात करते हैं यहाँ पे, इसलिए अपन यहाँ पे गुणा कर रहे हैं कि दोनों घटनाएं क्या है, स्वतंत्र है। तो यहाँ पे दूसरी संभावना क्या है कि पहली उछाल में तो छः नहीं आता है और दूसरी उछाल में छः आ जाता है। अब तीसरी घटना भी बन सकती है। तीसरी में क्या होगा कि पहली उछाल में, पहली उछाल में छह न आना, न आना, और दूसरी उछाल में उसमें भी छह नहीं आएगा, क्योंकि उछाल कितनी करनी है, तीन करनी है। और तीसरी उछाल में उसको छह आ जाए, तीसरी उछाल में छह अंक का आना। देखो क्वेश्चन में क्या है कि छह आते ही वो खेल खत्म हो जाता है। तो अपन बात करते हैं उसकी घटनाएं कौन कौन सी संभावित घटनाएं हो सकती है। तो पहली उछाले छह आ गई तो खेल खत्म, या पहली बार उछाले कहने का छह न आए दूसरी पे आ गए तो खेल खत्म, या पहले उछालेगा छह न आया, दोबारा उछाला छह न आया, तीसरी बार उछाला तो छह आ गया, खेल खत्म। या क्या हो सकता है कि तीनों पे ही ना आए, तो ये अपनी संभावित घटना हो जाएगी, उनकी अपन प्रायिकता ले लेते हैं। इसलिए प्रायिकता इज इक्वल टू, इस घटना की प्रायिकता की बात कर रहे हैं तो पहली उछाल पे क्या छह ना आना पांच बटे छह गुणा दूसरी उछाल पे छह ना आना इसकी प्रायिकता पांच बटे छह गुणा तीसरी उछाल में छह आना एक बटे छह। और ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि घटनाएं क्या है, स्वतंत्र घटनाएं हैं, स्वतंत्र घटनाएं हैं। अब एक कंडीशन और बनती है हमारे पास में, चौथी, वो घटना क्या है कि तीनों उछाल पे ही छह ना आए, हो सकता है कि तीनों पे ही ना आए। तो अपन बात करें कि तीनों उछालों पर छह अंक का न आना, अर्थात ऐसी स्थिति में यादृच्छिक चर जो हमने लिया था x बराबर जीरो, अर्थात यहाँ पे सफलता नहीं मिल रही है, एक बार भी नहीं मिल रही है, इसलिए इसकी प्रायिकता होगी। अर्थात प्रायिकता की बात करेंगे यहाँ पे कि तीनों उछाल में, तो पहली उछाल में छः ना आया तो ये पाँच बटा छः, और दूसरी पे भी नहीं आया पाँच बटा छः, और तीसरी पे भी नहीं आया तो पाँच बटा छः, और ये स्वतंत्र घटना है इसलिए ऐसा लिख रहे हैं अपन। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये अपने पास संभावित मान हो गए, जैसा कि हमने यहाँ पे x के संभावित मान लिए थे, वही यहाँ पे है कि x के अपने संभावित मान कौन-कौन से लिए थे, ये लिए थे। ये देखो जीरो एक दो तीन, अर्थात यहाँ पे x क्या है, पासे पे छह अंक प्रकट होना, ये अपना क्या था, यादृच्छिक चर है, x पर पासे पर छह प्रकट होना, अर्थात जीरो एक बार भी ना हो, उसकी अपन बात कर सकते हैं कि पहली बार छह ना आना, पाँच बटे छः गुणा पाँच बटे छः गुणा पाँच बटे तीनों में क्या है ना आया, या एक बार आए अपन बात करें, या दो बार आए, या अपन कह सकते हैं कि तीनों बार ही क्या आए, छः छः आए, तो छः ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि हमें जहां जैसे ही छः आ गया अपने खेल खत्म कर देना है। तो देखिए इन पे अपन प्रायिकता ले ली ले चुके हैं, तो यहाँ पे अपन लिख देंगे इनकी संगत प्रायिकता। अब बात करते हैं इनके पैसे की, तो देखिए तो यहाँ पे दिया हुआ है कि यदि पासे पर छह अंक आता है तब व्यक्ति को एक रुपया मिलता है और छह अंक के अलावा कोई भी अंक नंबर आने पर व्यक्ति द्वारा व्यक्ति द्वारा आयोजक को आयोजक को रुपीज वन रुपया, तो यहाँ पे माइनस करेंगे अपन, माइनस एक रुपीज देना पड़ता है। तो देखिए अपन बात करते हैं अपनी कंडीशन के हिसाब से, तो पहली उछाल में क्या हो गया, एक आ गया अपने पास पहली उछाल में, पहली उछाल में छह अंक आ गया, तब क्या करेगा उसके पास में, तब उसे एक रुपया रुपया एक मिलेगा।
अर्थात प्लस क्या हो जाएगा उसके पास, रुपीज एक रुपया हो जाएगा पहले वाली स्थिति में। दूसरी वाली स्थिति की अपन बात करते हैं कि पहली में, पहली में न व दूसरी में छह अंक आना, तो पहली में छह ना आना तो उसके पास क्या होगा, माइनस देना पड़ेगा, अर्थात रुपीज जो होगा उसके पास में वहां पे पहली में आएगा तो ना आना का मतलब माइनस वन देना पड़ेगा, और आ गया तो उसको मिलेगा, अर्थात ऐसी स्थिति में उसके पास रुपीज हो जाएगा वो जीरो रुपीज मिलेगा। तीसरी स्थिति में देखिए, तीसरी स्थिति में फर्स्ट में अपने पहली में क्या है, नहीं है, पहली व दूसरी में छह नाना में छह अंक न आना व तीसरी में आना, तीसरी में आना। तब अपन पैसे की बात करेंगे, तब रुपीज रुपये कुल कितने होंगे, कुल होंगे, तो पहली में नहीं आएगा तो माइनस अपन बात करेंगे आर एस माइनस वन, ये पहली में नहीं आया, दूसरी में नहीं आया तो माइनस वन, और फिर छठी तीसरी में आ गया तो यहाँ पे प्लस वन, तो ऐसी स्थिति में अपने पास होगा माइनस एक रुपया उसको देना पड़ेगा। और नेक्स्ट कंडीशन है अपने पास में कि पहली में भी ना आए, दूसरी में भी ना आए, तीसरी में ना आए, तीनों उछालों में उसके पास है क्या आए, छह ना आए, तो यहाँ पे लिखेंगे कि तीनों उछालों में छह अंक न आना, तीनों उछालों में छह अंक न आना, अर्थात यहाँ पे x बराबर जीरो था तब ये स्थिति है, तो यहाँ पे रुपीज की बात करेंगे तो देखिए पहली में नहीं आएगा तो माइनस वन, दूसरी में नहीं आएगा माइनस वन, तीसरी में नहीं आया तो माइनस वन, तो is equal to minus R S तीन रुपया उसको देना पड़ेगा। तो ये अपने पास में कुल संभावनाएं हो गई। अब इसकी बात करते हैं प्रायिकता बंटन के, प्रायिकता बंटन, तो यहाँ पे x और यहाँ पे संगत प्रायिकता px। अब x क्या है, हारी हुई जीती हुई राशि के पैसे की बात करते हैं। अब यहाँ पे अब अपन हारी हुई और जीती हुई राशि की बात करेंगे क्योंकि इसी का ही हमें प्रायिकता बंटन पूछ रहा है। तो पहली उछाल में छह अंक आ गया, अर्थात उसके पास एक रुपया मिल गया, अर्थात यहाँ पे लिखेंगे अपन एक रुपया। और इसकी जो प्रायिकता थी, इसकी प्रायिकता थी पहली उछाल में हमने लिया था, इसकी प्रायिकता अपने पास एक बटा छः थी। यहाँ पे पहली उछाल में देखिए ये प्रायिकता उसकी पहली उछाल में छह अंक आना तो एक बटा छः, तो यहाँ पे इसके संगत प्रायिकता अपन लिख देंगे एक बटा छः।
तो यहाँ पे एक बटा छः। अब देखो x अर्थात दूसरी उछाल में कितना पैसा है, अर्थात दूसरी उछाल का मतलब पहली उछाल में ना आए दूसरी में आएगा, अर्थात पहली में नए और दूसरी में छह आना, तो यहाँ पे जीरो है, तो यहाँ पे हारी और जीती गई राशि कितना है, जीरो, ना तो हारा ना जीता, बराबर है बैलेंस। और इसी स्थिति में प्रायिकता क्या है, पहली में छह अंक ना आना और दूसरी में आना, तो ऐसी स्थिति में प्रायिकता जो का मान है वो यहाँ से ले लेंगे अपन पाँच बटे छत्तीस, तो यहाँ लिख देंगे पाँच बटे छत्तीस। अब तीसरी स्थिति में देखते हैं पैसे की हारी जीती बात। तीसरी स्थिति में है कि पहली दूसरी में छह ना आना और तीसरी में छह आना, तब कुल पैसा उसके पास होगा माइनस एक रुपया, तो यहाँ पे हारी और जीती राशि है ये अर्थात माइनस एक रुपया। और तब इस स्थिति में प्रायिकता क्या है, तीसरी स्थिति में प्रायिकता अर्थात ऐसी स्थिति तब की प्रायिकता, पहली और दूसरी में छह ना आना और तीसरी में आना, तब प्रायिकता ये हो जाएगी अर्थात पच्चीस बटे दो सौ सोलह, तो यहाँ लिख देंगे ट्वेंटी फिफ्थ बटे दो सौ सोलह। अब देखो तीसरी स्थिति में, तीसरी स्थिति अपने पास में है कि तीनों उछालों में छह अंक न आना, अर्थात तब पैसा क्या कर रहा है, वो माइनस तीन रुपया दे रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस तीन। और ऐसी स्थिति में प्रायिकता क्या थी, ये चौथी स्थिति की प्रायिकता की बात कर लेते हैं। तो तीनों उछालों पर छह अंक का न आना अर्थात x बराबर जीरो था, तो इस समय ये इसको अपन कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो एक सौ पच्चीस बटे दो सौ सोलह, और ये मान अपन यहाँ पे रख देंगे एक सौ पच्चीस बटे दो सौ सोलह। ये अपने पास में बनकर तैयार हो गया प्रायिकता बंटन। प्रायिकता बंटन किसका प्रायिकता बंटन है, हारी और जीती गई राशि जो हमने लिया है इसका प्रायिकता बंटन। क्वेश्चन में यही पूछा है कि उसके द्वारा जीती या हारी गई राशि का प्रत्याशा, अर्थात पहले हमें प्रत्याशा निकालने से पहले प्रायिकता बंटन निकालेंगे तभी हमें प्रत्याशा अर्थात माध्य मिलेगा। तो ये हारी और जीती गई राशि का हमने प्रायिकता बंटन बना लिया और इसका आप टोटल भी करेंगे तो अपने पास देखो एक आएगा, इनका सबका टोटल करते हैं तो ये क्या आएगा, एक ही आएगा, ये आप करके देख लीजिए। अब देखो बात है आगे माध्य की, माध्य क्योंकि क्वेश्चन में माध्य और जिसी को अपन प्रत्याशा भी कहते हैं, और कई बार अगर एग्जाम में ऐसा आए म्यू का मान निकालिए तो भी यही होता है। तो अर्थात mu equal to sigma I बराबर वन से एन एक्स आई और उनकी संगत प्रायिकता पी एक्स आई गुणा और उनका योग ये होता है। तो यहाँ पे कहाँ से, यहाँ से वन से लेकर के हमारे पास है एक दो तीन चार तक है, तो अपन इसका जोड़ लिख देंगे। इसलिए म्यू इक्वल टू क्या करना है, हमें गुणा करना है, जोड़ना है, तो एक इंटू वन इंटू एक बटे छः प्लस आगे देखिए जीरो इंटू, तो यहाँ लिखेंगे जीरो इंटू पाँच बटे छत्तीस प्लस गुणा माइनस वन इंटू पच्चीस बटे दो सौ सोलह, तो यहाँ लिखेंगे माइनस वन इंटू पच्चीस बटे दो सौ सोलह प्लस तो यहाँ लिख लेते हैं प्लस। अब आगे देखते हैं राशि कौन सी है, माइनस तीन, तो यहाँ लिखेंगे माइनस तीन गुणा एक सौ पच्चीस अपॉन दो सौ सोलह, और इनको अपन जोड़ेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, माध्य मिल जाएगा, प्रत्याशा मिल जाएगा, माध्य या प्रत्याशा इज इक्वल टू, तो यहाँ पे तो एक बटा छः ही रहेगा, और ये क्या हो गया जीरो, तो ये लिखने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे देखिए ये प्लस और माइनस तो माइनस लगा देते हैं, तो यहाँ पे पच्चीस बटे दो सौ सोलह, और यहाँ पे भी देखिए प्लस माइनस तो माइनस, और यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं तीन से, तो तीन पंजे पंद्रह पाँच, तीन दूना छः एक सात और तीन एकम तीन अपॉन दो सौ सोलह इज इक्वल टू एलसीएम ले लेते हैं अपन दो सौ सोलह, तो यहाँ पे कितनी बार गया ये छत्तीस बार गया, तो यहाँ पे छत्तीस माइनस यहाँ पे पच्चीस माइनस यहाँ पे तीन सौ पिचहत्तर, या इसको अपन करते हैं तो is equal to thirty six minus चार सौ अपॉन दो सौ सोलह, ठीक है, हमने माइनस को जोड़ दिया और ये छत्तीस ऐसे कैसे रख लिया, इज इक्वल टू, और यहाँ पे अपन करते हैं तो ये माइनस, तो कितना प्राप्त होगा, यहाँ पे 400 में से अपन 36 घटाएंगे तो देखो ये अपने पास 4 हो जाएगा, यहाँ पे 6, यहाँ पे 3, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन सौ चौंसठ और ये अपने पास बचेगा 216। अभी देखिए अगर अपन इसको 4 से काटते हैं तो 4 का भाग देंगे तो ये तो माइनस रहने देते हैं, नौ चौक छत्तीस और चार एकम चार अपॉन यहाँ पे पाँच चौका बीस और सोलह तो पाँच चार पंजे चार चौक सोलह हो जाएगा। तो ये अपना प्राप्त हो गया माध्य, जिसका दूसरा नाम प्रत्याशा है, ये हमें क्वेश्चन में पूछा है और यही हमारा आंसर है बच्चों। तो इस प्रकार अपना आंसर प्राप्त हो गया minus ninety one upon forty five. ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार अपन क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या थी, ध्यान देने वाली बात क्वेश्चन में दे रखा है वही थी कि एक खेल एक खिलाड़ी है, अर्थात एक आयोजक और एक व्यक्ति है, वो क्या करता है कि पासा उछालने का खेल खेलता है और यदि पासे पे छह आएगा तो खेल खत्म हो जाएगा। और उसमें व्यक्ति ने यह निर्णय लिया है कि वो तीन ही बार पासे को उछालेगा, उसके बाद नहीं उछालेगा, हारे या जीते। तो क्या संभावना हो सकती है, तीनों बार ही वो छह उछाले अर्थात छह नंबर ना आए, तीन बार उछाले पासे को छह नंबर ना आए। या हो सकता है कि तीन बार में एक बार आए, या हो सकता है तीन बार में दो बार आए, या हो सकता है कि तीनों बार ही क्या आ जाए, छः आ जाए, परंतु तीनों बार छः आएगा वो लेना ही नहीं है क्योंकि छः आते ही खेल खत्म हो जाएगा। ये ध्यान रखिए, यह इंपॉर्टेंट है। तो हमें जो लेना था क्या क्या लेना था, पहली बार में उसके पास जो तीन उछालता है तीनों में ही छह ना आए, अर्थात जीरो। फिर तीनों में एक बार आ गया तो वहीं खेल खत्म, तो पहली बार नहीं आया, फिर दूसरी बार आ गया तो दो दूसरी बार में आ गया। या अपन कह सकते हैं कि पहली उछाल में छः नहीं आया, दूसरी में नहीं आया, तीसरी में आ गया, तो अर्थात यहाँ पे ये छः आने के लिए जीरो अर्थात नहीं आया है, इसमें एक छः पहली उछाल में है, पहली में, यहाँ पे ये दूसरी उछाल में, और यहाँ पे तीसरी उछाल में, तीनों उछाल में ये ध्यान रखना, तीनों उछाल में छह नहीं आया, क्योंकि छह आते ही क्या बोल रहा है कि खेल खत्म हो जाता है, छोड़ना पड़ता है, ये भी ध्यान रखना पड़ता है हमें, क्योंकि हमें क्या करना है, या तो ना आएगा छह तो बात तो जच सकती है, परंतु जैसे ही छह आया खेल खत्म, अर्थात पहली उछालता है छह आ गया तो खेल खत्म हो गया, ये छह आ गया खेल खत्म। या कह सकते हैं कि पहली बार पाँच आया, फिर दोबारा क्या आया चार आया, फिर छह आया, तो कह सकते हैं हो गया। या अपन कह सकते हैं कि पहली बार पाँच आए, दोबारा छह आए, तो यहाँ पे खेल खत्म, तो जैसे ही छह आ गया खेल खत्म। फिर या पाँच आके फिर छह आ गया तो खेल खत्म, या एक आया दो आया फिर छह आया तो खेल खत्म। तो ये अपने पास में संभावना है। या क्या हो सकता है कि पहली बार एक आए, दो आए या चार आए, तीनों बार ही ना आए, अर्थात वहाँ पे छह अंक ना आ रहा, तो यहाँ पे तो अपन बोलेंगे छः नहीं आ रहा। यहाँ पे छः एक बार आया तो खेल खत्म, अगर दूसरी बार आया तो खेल खत्म, यहाँ पे दो बार ना आया तीसरी बार आया तो खेल खत्म, पर तीनों छः नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, इसके ऊपर डिपेंड है, क्योंकि यहीं पे खेल खत्म हो जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे एक उसको एक रुपया मिलता है, यहाँ पे एक रुपया देना पड़ता है, यहाँ पे एक तो एक, एक दो रुपया देना पड़ेगा, एक रुपया मिलता है। तो ये पैसे का हमें क्या करना है, हारी और जीती गई राशि का क्या करना है, प्रत्याशा निकालना है। अर्थात पहले इनकी प्रायिकता, और यहाँ पे एक रुपया लेगा, यहाँ पे उसको जीरो रुपया मिलेगा, यहाँ पे उसको क्या मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, क्योंकि यहाँ से तो माइनस टू और माइनस वन, तो क्या माइनस वन, और यहाँ पे तीनों में हार रहा है अर्थात माइनस थ्री, और इनकी संगत प्रायिकता, इसकी प्रायिकता, इसकी प्रायिकता, इसकी प्रायिकता, इनकी प्रायिकता, अर्थात यहाँ पे छह आने की एक बटा छः, इसमें छः नहीं आया तो पाँच बटा छः गुणा एक बटा छः, यहाँ पाँच बटा छः गुणा पाँच बटा छः गुणा एक बटा छः, और यहाँ पे तीनों पे नहीं है तो अर्थात यहाँ पे क्या करना है, स्वतंत्र घटना है क्योंकि कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो यहाँ पे पाँच बटा छः गुणा पाँच बटा छः गुणा पाँच बटा छः और इनकी संगत प्रायिकता मिल गई हमें, और फिर ये राशि के साथ में अपन गुणा कर देंगे, जोड़ देंगे, हमें प्रत्याशा मिल जाएगा और ये हमारा आंसर प्राप्त हो गया था बच्चों इस प्रकार, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन बारह के। और यहाँ पे हमें दिया है कि मान लीजिए हमारे पास ए बी सी और डी बक्से हैं, कितने बक्से हैं, चार बक्से, ए बी सी चार बक्से हैं। यहां हमें पता लग गया क्योंकि एक बक्सा, दो बक्सा, तीन बक्सा और चार बक्सा, जिनमें रखी संगमरमर की लाल, सफेद और काली टुकड़ियों का विवरण निम्न तरीके से है। और तरीका ये रहा, A box, B box, C box, D box, ये अपने चार बॉक्स हो गए। ये चार बक्से के अंदर संगमरमर की जो टुकड़ियां हैं, लाल की कितनी है, लाल सफ़ेद कितनी है, काली कितनी है, ये हमारे पास में सारणी के रूप में दे रखा है।
आगे हमें पूछ रहा है तथा इसके एक टुकड़ा निकाला जाता है, किसी बक्से से एक टुकड़ा निकाला जाता है यदि टुकड़ा लाल हो। देखो बच्चों क्या है, ये दिया है, ज्ञात है, तो इसे box A, box B, box C से निकाले जाने की क्या प्रायिकता है। तो देखो यहाँ पे बॉक्स ए से अर्थात इसका ऑप्शन मिल जाता है, अर्थात अपन कहें कि सैंपल स्पेस का विभाजन हो जाता है, तो अपन किससे करेंगे, अपन करेंगे बेज से। और यहाँ पे साफ ही पता लग रहा है कि बॉक्स ए किसका है ये हमें ज्ञात है, और बॉक्स ए अर्थात इसका ऑप्शन मिल गया box B, box C, box D. अगर इसकी बात करेंगे तो ये एक बॉक्स हो गया, कौन सा, बॉक्स बी, उसके option box A, box B, box D और बॉक्स सी। अर्थात हमें तीनों से क्या निकालना है, लाल टुकड़े निकलता है तो इससे निकलने की, इससे निकल, बी से बी और सी से, तीनों बॉक्सों से निकलने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो कैसे क्वेश्चन करना है, ये बेज से करना है। कैसे पता लगा, क्योंकि जिसकी हमें प्रायिकता पूछ रहा है उसका ऑप्शन मिल गया, इसकी प्रायिकता पूछ रहा है, इसकी प्रायिकता पूछ रहा है, इसकी प्रायिकता पूछ रहा है, तो इनका विकल्प मिल गया। विकल्प मिल गया अर्थात ये क्या कर रहा है, सैंपल स्पेस का विभाजन कर रहा है। कैसे कर रहा है वो देखो, तो ये हमें पता लग जाएगा बेज से। तो पहले थोड़ा सा बेज का स्पेस विभाजन कैसे करता है उसकी बात करते हैं। बेज प्रमेय, बेज प्रमेय हमें कहती है कि ये चारों ही बॉक्स है जिससे लाल टुकड़े निकलने की और या सारी संभावनाएं हैं वो इसकी बन जाती है एस प्रतिदर्श समष्टि, सैंपल स्पेस। ये सभी संभावनाएं इसके इसके अंदर बॉक्स में आ गई है। और इसमें ये एक संभावना है लाल गेंद या लाल टुकड़ा है अपना, लाल संगमरमर का टुकड़ा। ये घटना हमें ज्ञात है, ये ए ले लेते हैं। अर्थात एक बॉक्स है क्या अपने पास में, एक बॉक्स है ए बॉक्स, तो ए बॉक्स को चुनने की जो घटना है वो ई वन हो गई। बी बॉक्स को जो चुनने की घटना है वो ई टू हो गई। इसी प्रकार सी बॉक्स को ई थ्री हो गई और इसी प्रकार डी बॉक्स को चुनने की घटना क्या हो गई अपने पास, ई फोर हो गई। तो अपन कह सकते हैं कि सैंपल स्पेस का विभाजन हो रहा है। देखने से पता लग रहा है यह सैंपल स्पेस है, तो यहाँ पे सैंपल स्पेस का विभाजन हो गया, एक विभाजन, दो विभाजन, तीन विभाजन, चार विभाजन। और सैंपल स्पेस का विभाजन होता है तो अपन वहां पे बेस थ्योरम इस्तेमाल करते हैं। और हमें पूछ रहा है प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि क्या है, लाल टुकड़ा है तो बॉक्स ए आए इससे प्रायिकता, और यहाँ पे अपन इस्तेमाल कर देंगे कौन सा फॉर्मूला, अपन इस्तेमाल कर दे सह प्रतिबंध प्रायिकता का फॉर्मूला, अर्थात probability E one intersection A upon probability A. और ये जो प्रोबेबिलिटी ए है अर्थात यहाँ इसकी बात करेंगे प्रोबेबिलिटी ए की, तो वो अपन लेंगे कहाँ से, टोटल प्रायिकता प्रमेय से। तो देखिए, और यहाँ पे अपन गुणन प्रमेय लगा देंगे तो probability E one probability ई वन घटती है तब एक ही प्रायिकता अपॉन यहाँ पे टोटल प्रमेय लेते हैं, अर्थात अपने पास में प्रोबेबिलिटी ई वन प्रायिकता लाल गेंद या लाल टुकड़ा आने की प्लस इसी प्रकार चार है, यहाँ विभाजन हो रहा है तो चार बार लिखेंगे probability E two probability E two A plus इसी के कंटिन्यू है probability E three E three तब लाल टुकड़ा आए तीसरे बॉक्स से प्लस प्रोबेबिलिटी अर्थात चौथे बॉक्स का चयन की प्रायिकता और चौथे बॉक्स से लाल टुकड़ा आए उसकी प्रायिकता। तो इस प्रकार से अपने पास में ये प्राप्त हो जाता है प्रोबेबिलिटी लाल टुकड़ा आए बॉक्स एक से आए उसकी प्रायिकता अपने पास में ऐसे प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से हमें ये पता लग गया कि यहाँ से बेस प्रमेय से ये क्वेश्चन सोल्व होगा, क्योंकि सैंपल स्पेस का क्या हो रहा है, विभाजन हो रहा है, और सैंपल स्पेस का विभाजन होता है तो अपने ये लाल टुकड़ा दिया है, ये घटना हमें ज्ञात है, मालूम है या ज्ञात है। तब हमें कि वो बॉक्स एक से आए उसकी प्रायिकता, तब हमें बॉक्स एक से आए उसकी प्रायिकता या बॉक्स बी से या बॉक्स सी से डी से उसकी प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है, अर्थात हमें बेस से इस क्वेश्चन को सोल्व करना है। तो देखिए अपने बात कर लेते हैं यहाँ से। तो पहले तो अपन मान लेते हैं इन घटनाओं को, माना ई वन घटना, और बच्चों ये भी मैं बता चुका हूं कि उसी को ई वन घटना मानना है जिसके बारे में क्वेश्चन में प्रायिकता पूछ रही है। तो बॉक्स क्या है यहाँ पे, ई वन कौन सा हो जाएगा, बॉक्स ए का चुनाव। तो अपन मान लेते हैं ई वन घटना बक्से ए का चुनाव। इसी प्रकार ई टू घटना को अपन मानते हैं बक्से बी का चुनाव। इसी प्रकार ई थ्री घटना जो अपने है बक्से सी का चुनाव। इसी प्रकार ई फोर बक्से डी का चुनाव। तो सबसे पहले जिसकी प्रायिकता पूछी है उसकी घटना को अपन ई वन मान लेते हैं। तो यहाँ पे तो इसकी भी पूछी है, इसकी भी पूछी है, इसकी भी पूछी है, तीनों की हमें पूछ रखा है। तो अपन ये ई वन, ये ई टू और बॉक्स और था अपने पास, ये ई थ्री और डी वाला बॉक्स है, उसको अपन मान लेते हैं घटना ई फोर बक्से का चुनाव। और जो हमें दिया हुआ है अर्थात जिसके बारे में पता है, तो यहाँ पे यदि टुकड़ा किस क्या हो, लाल हो, ये हमें पता है, अर्थात ये तो संगमरमर का लाल टुकड़ा होना। तो यहाँ लिखते हैं ए घटना संगमरमर संगमरमर का लाल टुकड़ा होना, ये हमें एक घटना हो गई। अब हमें इनकी प्रायिकता लेनी है। सबसे पहले तो probability E one, probability E two, probability E four और इसी प्रकार प्रायिकता यहाँ पे ई थ्री है तो ई थ्री फिर ई फोर ले लेते हैं। इनकी हमें प्रायिकता लेनी है। क्या मतलब है कि बक्सा एक का चुनाव की क्या प्रायिकता है, बक्सा दो के चुनाव की क्या प्रायिकता है, बक्से तीन के चुनाव की क्या प्रायिकता है, बक्से चार के चुनाव की क्या प्रायिकता है। फिर हमें जरूरत पड़ेगी प्रोबेबिलिटी बक्सा एक का चुनाव है उसमें से लाल संगमरमर का टुकड़ा निकलना, उसकी प्रायिकता। फिर हमें जरूरत पड़ेगी प्रोबेबिलिटी अर्थात बक्से दो से लाल टुकड़े अर्थात लाल संगमरमर का टुकड़ा आने की प्रायिकता। इसी प्रकार से हमें जरूरत पड़ेगी प्रोबेबिलिटी लाल संगमरमर का टुकड़ा कहाँ से आए, तीसरे बॉक्से से, सी से। और इसी प्रकार हमें जरूरत पड़ेगी चौथे बॉक्स से अर्थात डी बॉक्स से, और इसकी घटना को हमने डी बॉक्स का चुनाव माना, डी बॉक्स से लाल संगमरमर का टुकड़ा आने की प्रायिकता। और फिर हमें निकालना है, क्या क्या क्वेश्चन में निकालना है प्रश्न के अनुसार, प्रश्नानुसार पहले निकालना है प्रोबेबिलिटी कि लाल टुकड़ा आता है तो बॉक्स एक से आए, इसकी हमें प्रायिकता निकालनी है कि बॉक्स लाल टुकड़ा है बॉक्स से एक से आने की क्या प्रायिकता है। इसी प्रकार प्रोबेबिलिटी कि लाल टुकड़ा आए बक्सा दो से आए उसकी क्या प्रायिकता है, वो भी पूछा है। और इसी प्रकार हमें पूछा है कि प्रोबेबिलिटी कि लाल टुकड़ा तो आए पर बक्सा तीन से आए, इसकी क्या प्रायिकता है, ये तीनों मान हमें पूछा है। तो ये तीनों निकालना, एक करके नहीं निकालना, तीनों निकालना है। और तीनों निकालने के लिए फॉर्मूला ही चेंज होगा थोड़ा सा, बस यहाँ पे ये घटना ऊपर आ जाएगी, बाकी टोटल प्रायिकता पर मैं प्रोबेबिलिटी ए का मान तो सब में नीचे, अर्थात यहाँ पे हर में सेम रहेगा। अब देखिए अपन इसको सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इसकी घटना की प्रायिकता निकालनी है कि बॉक्स ए के चुनाव की प्रायिकता, अर्थात टोटल बक्से कितने हैं, चार, उसमें से हमें एक लेना है तो फेवर में एक, कुल कितने हो गए चार, तो यहाँ लिखेंगे एक बटे चार। यहाँ पे भी बक्सा बी निकालने की प्रायिकता, तो टोटल बक्से चार और बी निकालने का एक है तो एक बटे चार। इसी प्रकार यहाँ पे भी एक बटे चार और इसी प्रकार यहाँ पे भी एक बटे चार। पहली बात। अब दूसरी बात हमें निकालनी है कि बक्सा एक से लाल संगमरमर का टुकड़ा आए उसकी प्रायिकता, और उसके लिए हमें क्वेश्चन को देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे टेबल में हमें देखने से पता लग जाएगा, ये देखिए। तो पहले तो अपन इस बक्से में टोटल कितनी गेंदें हैं, कुल गेंदें, उसकी बात कर लेते हैं। कुल क्या है, टुकड़े हैं, गेंदे नहीं है टुकड़े हैं, तो कुल टुकड़े तो देखो यहाँ पे अपने पास नौ और एक दस हो जाएगा। यहाँ पे अपन बात करेंगे छः आठ दो दस, तो यहाँ पे भी दस हो जाएगा। यहाँ पे अपन बात करेंगे आठ नौ दस, तो ये भी दस ही है, और यहाँ पे भी दस ही है, तो सब में ही दस दस ही है। अब देखिए अगर सब में दस दस है तो यहाँ से बॉक्स ए से क्या आना चाहिए, लाल टुकड़ा आना चाहिए संगमरमर का, उसकी प्रायिकता। तो फेवर में क्या है, एक, कुल कितनी है दस, तो इसकी प्रायिकता एक बटे दस, तो यहाँ पे अपन लिख देंगे एक बटे दस। अब आप यहाँ पे देखो बी की बात करते हैं, अर्थात हमें निकालनी है बॉक्स से दो से क्या आना चाहिए, लाल टुकड़ा आना चाहिए, तो फेवर में कितने हैं छः, कुल कितने हैं दस, ये दस, तो यहाँ पे लिखेंगे अपने पास में छः बटे दस, फेवर में अपने पास ये छः और कुल दस है, तो यहाँ पे लिख देंगे छः बटे दस। अब देखते हैं तीसरे से, तो तीसरे में कुल कितनी है, कुल दस ही है, तो ये अपने पास में कुल घटनाएं और फेवर में घटनाएं कौन सी है, फेवर में ये है, अर्थात ये हो जाएगा आठ बटे दस, तो यहाँ पे लिख देंगे आठ बटे दस। अब यहाँ पे देखते हैं, अब यहाँ पे देखिए फेवर में कितनी है जीरो, कुल कितनी है दस, तो ये प्रायिकता क्या हो जाएगी जीरो बटे दस, तो यहाँ लिखेंगे अपन जीरो बटे दस। ये प्रायिकता निकाल ली, ये प्रायिकता निकाल ली। अब हमें इस फॉर्मूले के हिसाब से क्वेश्चन को सोल्व कर देना है, क्योंकि हम बात कर चुके हैं ऐसे हमें प्राप्त होता है ये फॉर्मूला, ये कैसे आया ये भी हमने बात कर ली, क्योंकि टोल ये क्या करता है, सैंपल स्पेस का विभाजन करता है अर्थात, और यहाँ पे ये कैसे हुआ, ये कैसे आया, अर्थात हमें ये प्रायिकता निकालनी है कि लाल टुकड़ा आया, अर्थात यहाँ पे लाल टुकड़ा आया तब इस बॉक्स से निकले उसकी प्रायिकता, और यहाँ पे हमने क्या लगा दिया सह प्रतिबंध प्रायिकता, फिर यहाँ पे हमने गुणन प्रमेय लगा दिया, और यहाँ पे इसकी जगह हमने क्या कर दिया टोटल संपूर्ण प्रायिकता प्रमेय ले लिया, और ये फॉर्मूला प्राप्त हो गया, अर्थात बेस प्रमेय का फॉर्मूला प्राप्त हो जाता है। तो देखिए हमें इसकी प्रायिकता निकालनी है, तो ये पहला अपन सोल्व करते हैं। तो निकालना है प्रोबेबिलिटी लाल गेंद आए और बॉक्स एक से आए उसकी प्रायिकता, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रोबेबिलिटी ई वन, जो ये पूछ रहा है वो ऊपर रहता है, बाकी संपूर्ण में टोटल सब में आएगा, चार बॉक्स हैं तो चारों के लिए आएगा, तो प्रोबेबिलिटी अपॉन, और ये पढ़ना भी आना चाहिए, ये तो सिंपल है कि घटना ई जो है ई वन, ये अपने क्या है बॉक्स ए का चुनाव, अर्थात ए का चुनाव की प्रायिकता, और यहाँ पे क्या है कि बॉक्स ए का चुनाव है तो उसमें से लाल संगमरमर का टुकड़ा आने की प्रायिकता, और ये तो ऐसे कैसे आएगा, अर्थात probability E one probability E one A plus दूसरे बॉक्स की प्रायिकता चुनने की, और दूसरे बॉक्स से लाल टुकड़ा आए उसकी प्रायिकता प्लस तीसरे बॉक्स के चुनने की प्रायिकता और तीसरे बॉक्स से प्रोबेबिलिटी तीसरे बॉक्स से क्या आए, लाल गेंद आए, इसकी प्रायिकता प्लस, तो यहाँ पे फिर लगा देना है प्रोबेबिलिटी चौथा बॉक्स चुनने की प्रायिकता और चौथे बॉक्स से, चौथे बॉक्स ये चौथे बॉक्स से लाल गेंद आए उसकी प्रायिकता। और ये सारे मान अपन निकाल चुके हैं तो ये मान अपन यहाँ पे रख देंगे। तो देखिए इज इक्वल टू इसका मान एक बटे चार गुणा, यहाँ पे देखिए पहले बॉक्स से लाल गेंद आने की प्रायिकता और पहले बॉक्स से लाल गेंद आने की प्रायिकता अपन निकाल चुके हैं यहाँ पे एक बटा दस, तो सीधा ही यहाँ पे लिखेंगे गुणा एक बटे दस अपॉन यहाँ पे देखो ये ऐसे कैसे आएगा एक बटा चार गुणा एक बटा दस प्लस यहाँ पे तो एक बटा चार ही है, अर्थात दूसरे बॉक्स से लाल गेंद और उसकी प्रायिकता यहाँ से छः गुणा छः बटे दस प्लस ये तो एक बटा चार ही है इसकी प्रायिकता तो, और तीसरे बॉक्स से लाल गेंद आने की प्रायिकता यहाँ से लिख देंगे तो आठ बटे दस प्लस ये एक बटा चार ही है इसका मान, चौथे बॉक्स का चुनाव और चौथे बॉक्स से क्या आना, लाल गेंद आना तो जीरो बटे दस है, अर्थात ये अपन यहाँ से जीरो बटे दस। अब देखो कैलकुलेशन इजी है, कैसे इजी है वो भी देखो, यहाँ से एक बटा चार और यहाँ से सब में एक बटा चार कॉमन ले लेंगे तो वो कट जाएगा, तो यहाँ तो बचेगा सीधा एक बटे दस, क्योंकि एक बटा चार यहाँ से और ये सब में कॉमन हो जाएगा तो एक बटा चार एक बटा चार कट जाएगा, तो यहाँ तो एक बटा दस अपॉन यहाँ अपने पास बचेगा एक बटे दस प्लस यहाँ पे छः बटे दस प्लस यहाँ पे आठ बटे दस और ये तो जीरो हो गया तो कोई मतलब नहीं है। इज इक्वल टू अब यहाँ पे एक बटे दस तो ऐसे रख लेते हैं, अपॉन दस अपन एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ पे देखो कितना हो जाएगा आठ ये नौ और नौ और ये तो पंद्रह, तो पंद्रह बटे दस, तो दस से तो दस कैंसिल, तो एक बटे पंद्रह ये आंसर आ गया हमारा। लाल गेंद आए, लाल गेंद आती है तो बॉक्स एक से आने की प्रायिकता अपने पास में प्राप्त हो गई। ये लाल गेंद आती है बॉक्स एक से आए और ये लाल गेंद, इसकी प्रायिकता एक बटे पंद्रह और ये हमारा आंसर ऐसे आ गया। अब बात करते हैं दूसरे की, तो यहाँ हमें पता भी लग जाएगा कि फॉर्मूला कैसे इस्तेमाल करना है। अब इसकी बात करते हैं। अब देखिए हमें निकालना है प्रोबेबिलिटी कि लाल गेंद आए तो उसकी प्रायिकता बताओ कि वो बॉक्स से दो से आई है, तो बच्चों बॉक्सा दो है वो ऊपर रहेगा, अर्थात प्रोबेबिलिटी बक्सा दो से चुनने की प्रायिकता बॉक्स की गुणा प्रायिकता निकालनी है कि लाल गेंद आए बक्से दो से, अर्थात यहाँ से बक्से दो से लाल गेंद आए उसकी प्रायिकता अपॉन ये सारा का सारा नीचे आएगा, अर्थात probability E one probability E one A plus प्रायिकता ई टू प्रायिकता E two A plus, ये इसके आगे ही है तो यहाँ लिख देता हूँ प्रायिकता ई थ्री प्रायिकता E three A plus probability E four, अर्थात बॉक्स डी का चुनाव की प्रायिकता और बॉक्स डी से लाल गेंद आए उसकी प्रायिकता। और ये सारे मान अपन निकाल चुके हैं, यहाँ तो एक बटा चार ही है। गुणा बक्सा दो से लाल गेंद आए, बक्सा दो से लाल गेंद आए, यहाँ पे देखिए बक्सा दो से, तो यहाँ पे लिखेंगे छः बटे दस अपॉन ये यहाँ पे एक बटा चार इसकी प्रायिकता और इसकी प्रायिकता हमने प्राप्त की है एक बटा दस, बक्सा एक से यहाँ से उसकी लाल गेंद प्लस बक्से दो, तो ये तो एक ही रहेगा, तो एक बटा चार गुणा छः बटे दस प्लस इसकी प्रायिकता तो सबकी सेम ही है, तो यहाँ पे एक बटा चार गुणा यहाँ पे देखिए तीसरे से लाल गेंद आए तो वो आठ बटे दस प्लस एक बटे चार गुणा जीरो बटे दस, क्योंकि चौथे बॉक्स में क्या है, लाल संगमरमर का टुकड़ा है ही नहीं, तो उसकी प्रायिकता क्या होगी, जीरो बटे दस हो जाएगी। फेवर में क्या है, जीरो है। यहाँ पे भी अपन क्या करेंगे, एक बटा चार यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो कट जाएगा, तो यहाँ पे तो छः बटे दस, और यहाँ पे देखो सब में वही आएगा, तो अपन यहाँ पे लिख देंगे अपॉन दस, यहाँ पे एल लेते हैं, तो देखो यहाँ पे क्या बचेगा, एलसीएम ले लेंगे दस भी, तो ये one plus six plus eight, यहाँ पे कॉमन अभी तो कट गया था, तो ये वन बचेगा, ये छः बट लिख लिया और ये दस ले लिया, एलसीएम का ये दस था ही, इज इक्वल टू, तो यहाँ पे देखो ये दस से तो दस कैंसिल हो गया, तो ये छः बटे पंद्रह, अर्थात ये अपना आंसर हो गया प्रोबेबिलिटी लाल गेंद आए, लाल क्या है, लाल गेंद नहीं है यहाँ पे, लाल संगमरमर का टुकड़ा है, तो लाल टुकड़ा आए बॉक्स से कौन से, कहाँ से, दूसरे से, उसकी प्रायिकता होगी छः बटे पंद्रह, और यही हमारा आंसर है। क्योंकि क्वेश्चन में हमें लाल संगमरमर का टुकड़ा दिया हुआ है, ये आता है कौन से बॉक्स से आता है, तो यहाँ दूसरे बॉक्स की बात कर रहा है, तो उसकी प्रायिकता हमने निकाल ली। अब बात करते हैं तीसरे की, इसकी बात करते हैं, अर्थात लाल संगमरमर का टुकड़ा आता है, कहाँ से आता है, तीसरे बॉक्स से आता है, उसकी क्या प्रायिकता है ये हमें ज्ञात करना है। तो देखिए इसकी प्रायिकता भी अपन निकाल लेते हैं। तो प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि लाल संगमरमर का टुकड़ा आए बॉक्स सी से आए, तो और बॉक्स सी के चुनाव को हमने ई थ्री घटना लिया है, इज इक्वल टू, अब ये घटना ऊपर रहेगी इसकी प्रायिकता, अर्थात प्रोबेबिलिटी ई थ्री तीसरे बक्से अर्थात सी बक्से के चयन करने की प्रायिकता और सी बक्से से सी बक्से से लाल गेंद आए उसकी प्रायिकता अपॉन यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ए प्रायिकता यहाँ पे लिखेंगे E three A plus probability यहाँ पे ए की जगह अपने पास में ई वन घटना लिया है तो यहाँ पे ई लिखेंगे ई वन, और यहाँ पे भी हमने ई वन घटना ही लिया है तो ये ई वन ही लिखेंगे। अभी देखो दूसरे बक्से का चयन और दूसरे बक्से से लाल गेंद आए उसकी प्रायिकता प्लस ओपन इसके आगे है उसको यहाँ लिख रहे हैं प्रोबेबिलिटी तीसरे बक्से का चयन और तीसरे बक्से से हमारे पास लाल गेंद आए उसकी प्रायिकता और तीसरे बक्से चौथा बक्सा को अपन ई फोर घटना लिया है तो चौथे बक्से के चुनने की प्रायिकता और चौथे बॉक्स से लाल संगमरमर का टुकड़ा निकले उसकी प्रायिकता। तो ये अपने पास प्राप्त हो जाएगा प्रोबेबिलिटी लाल संगमरमर का टुकड़ा आए कौन से बॉक्स से, सी बॉक्स से, उसकी क्या प्रायिकता है, अर्थात ये मान एक बटा चार ही है, सारे बॉक्स के चुनाव की प्रायिकता एक बटा चार ही है तो ये तो सीधा एक बटा चार लिख देते हैं। गुणा यहाँ पे देखिए तीसरे बॉक्स से लाल गेंद और तीसरे बॉक्स से लाल गेंद की आठ बटे दस, तो यहाँ लिखेंगे आठ बटे दस अपॉन इसकी प्रायिकता तो एक बटा चार ही है इंटू इसकी प्रायिकता हमने निकाली है, यहाँ पे देखिए इसकी प्रायिकता हमने यहाँ पे निकाली एक बटे दस, एक बटे दस, तो यहाँ लिखेंगे एक बटे दस प्लस ये तो एक बटा चार ही है गुणा यहाँ पे हमने निकाला है छः बटे दस, तो यहाँ लिखेंगे छः बटे दस और ये तो यही आएगा तो एक बटा चार गुणा आठ बटे दस और इसकी भी प्रायिकता एक बटा चार ही है और इसकी प्रायिकता जीरो बटे दस है, तो यहाँ पे भी एक बटा चार है और यहाँ कॉमन ले लेंगे एक बटा चार तो वो तो कट जाएगा, इसलिए प्रायिकता निकलेगी अपने पास में लाल टुकड़ा आए संगमरमर का वो कौन से बक्से से, सी से, उसकी प्रायिकता आ रही है, तो यहाँ तो आठ बटे दस बचेगा और यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे दस ही रहेगा, तो ये one plus six plus eight, दस से तो दस कैंसिल, तो ये आठ बटे पंद्रह और ये हमारा आंसर है बच्चों। अर्थात प्रायिकता हमने निकाल ली कि लाल संगमरमर का टुकड़ा आएगा बॉक्स सी से, सी बक्से से, क्योंकि सी बक्से की घटना को हमने ई थ्री माना है, तो उसकी प्रायिकता हो गई आठ बटे पंद्रह। तो इस प्रकार हमने यहाँ पे देखा वही है, यहाँ पे बक्सा कौन सा है, बक्सा यहाँ पे बी है, क्योंकि ये घटना हमने बक्सा बी का चुनाव को ई टू माना है, तो लाल संगमरमर का टुकड़ा आए बक्से दो से, उसकी प्रायिकता यहाँ से मिल गई। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से और यहाँ पे हमने प्राप्त किया था, ये देखिए ये अपने पास है बक्सा ए, और इस घटना को हमने ई वन लिया था, अर्थात यहाँ पढ़ेंगे कि लाल संगमरमर का टुकड़ा आए बॉक्स ए, उसकी प्रायिकता हमने एक बटा पंद्रह। तो इस प्रकार से हमने तीनों के बक्से से लाल संगमरमर का टुकड़ा आया आता है, उसकी क्या-क्या प्रायिकता है वो हमने निकाल लिया, क्योंकि क्वेश्चन में हमें इन तीनों के बारे में ही पूछा था कि यदि टुकड़ा लाल हो तो इस बॉक्स, इसे box A, box B, box C से निकाले जाने की क्या-क्या प्रायिकता है वो हमने निकाल दिया। तो इस प्रकार से हमें क्वेश्चन को सोल्व करना है। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा था क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या है, तीनों के हमें प्रायिकता निकालनी है, एक से निकले, बी से भी निकले और सी से भी निकले, पर तीनों में ही क्या है, कैलकुलेशन तीनों में ईजी है, एक ही निकाली उसी को बी की है वही सी की है, क्योंकि डाटा चेंज हो नहीं रहा है, बस थोड़ा सा ही अंतर होता है। तो बच्चों इस प्रकार से अपन समझ के क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। बस क्वेश्चन को हमें पढ़ना है। अगर यहाँ पे इसका ऑप्शन मिल जाता है, एक घटना घटित है और उसका ऑप्शन मिल जाता है, अर्थात सैंपल स्पेस का विभाजन हो रहा है, तो अपन कहाँ से बात करेंगे, बेस से बात करेंगे। ठीक है बच्चों, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन 13। अब क्वेश्चन 13 ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आए कि नहीं आए वो बात नहीं है, परंतु समझने की दृष्टि से बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए कैसे है। मान लीजिए किसी रोगी को दिल का दौरा पड़ने का संयोग कितना है, 40% है। कोई रोगी है, उसका दिल का दौरा पड़ने का कितना है, संयोग की मतलब संभावना, संभावना को ही अपन क्या कहते हैं, प्रायिकता। तो ये प्रायिकता है। ये मान लिया जाता है कि ध्यान और योग विधि दिल का दौरा पड़ने के खतरे को 30% कम कर देता है। किसको? अगर आप योगा करते हैं, प्राणायाम करते हैं, ध्यान करते हैं, तो जो ये सत्तर चालीस परसेंट दिल का दौरा पड़ता है उसको 30% कम कर देता है उस चीज़ को। और यदि दवा द्वारा खतरे को अपन 25% तक कम किया जा सकता है। दो चीजें यहाँ पे दे रहा है, यदि अपन योगा, ध्यान अर्थात व्यायाम करते हैं तो उस खतरे को अपन 30% कम कर सकते हैं और दवा से अपन उस खतरे को क्या करना 25% कम कर सकते हैं। आगे हमें दे रखा है कि किसी भी समय रोगी इन दोनों में से किसी एक विकल्प का चयन करता है, या तो वो दवाई लेगा या वो योगा या प्राणायाम करता है। ये दिया गया है कि उपरोक्त विकल्पों में से किसी एक का चुनाव करने वाले रोगियों से यादृच्छिक चुना गया रोगी दिल के दौरे से ग्रसित है। तो देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, दिल के दौरे से ग्रसित है। ये हमारे पास घटना, एक व्यक्ति हमें चुना गया, यहाँ पे कोई भी एक व्यक्ति चुना गया और वो क्या है, उपरोक्त विकल्पों में से किसी एक का चुनाव करने वाले रोगियों से यादृच्छिक चुना जाता है, इनमें से एक व्यक्ति हमें चुना जाता है। तो रोगी दिल के दौरे से ग्रसित है, ये हमें पता है, अर्थात ये घटना पता है। रोगी द्वारा ध्यान और योग विधि का उपयोग किए जाने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो पहली बात, एक घटना हमें यहाँ पे दे रखी है, अर्थात ये घटना ज्ञात है।
और एक घटना यहाँ पे है, हमें दिया हुआ है और इसका विकल्प मिल रहा है, ऑप्शंस मिल रहा है, ऑप्शन मिल रहा है तो अपन कह सकते हैं इस प्रकार से कि मान लेते हैं यहाँ पे दिल का दौरे पड़ने वाले व्यक्तियों के सैंपल स्पेस है, ये हमारा सैंपल स्पेस है और इसमें से ये सैंपल स्पेस में से ये क्या है, ये वाले रोगी हैं जो क्या है दिल का दौरे से ग्रसित है, दिल के दौरे से ग्रसित ये व्यक्ति है। ये घटना अपनी ए हो गई। अब इस घटना में क्या क्या है कि इस रोगी है तो इसमें रोगी द्वारा ध्यान और योग, तो अर्थात एक तो है ये ध्यान और योग से ये घटना हो जाएगी अपने पास में ई वन घटना, जो क्या है ध्यान तथा योग से, और यहाँ पे अपने पास में दूसरी घटना ई टू, ये है दवा से। तो ये सैंपल स्पेस का क्या कर रहा है, विभाजन कर रहा है, और सैंपल स्पेस का विभाजन कर रहा है तो हम किससे सोल्व करेंगे, बेज प्रमेय से। ऐसे हमें समझ लेना है कि क्वेश्चन को किससे सोल्व करना है कि दिल का दौरा घटना ये हमें ज्ञात है, ज्ञात है, इस घटना को हमें पता है। तब ये क्या कर रहा है कि दिल का दौरा है परंतु वो क्या है ध्यान और इससे है, वही हमें पूछ रहा है यहाँ पे कि दिल के दौरे से ग्रसित है तो रोगी द्वारा कौन से, ये रोगी द्वारा योग और विधि का उपयोग किए जाने की प्रायिकता ज्ञात करनी है, और इसका विकल्प मिल गया। और इस चीज़ को अपन ऐसे भी समझ लेते हैं तो ये कहाँ से जाएगा, बेज प्रमेय से जाएगा। तो बेज प्रमेय से जाएगा तो सबसे पहले हमें घटनाएं माननी है, माना घटनाएं, क्योंकि बेज थ्योरम में ई वन, ई टू और ए घटनाएं लेनी है, तो सबसे पहले अपन ई वन घटना की बात करते हैं। तो ई वन घटना यहां से लेते हैं, रोगी द्वारा ध्यान और योग विधि का उपयोग किया जाना। तो यहां पे अपन कह सकते हैं रोगी द्वारा ध्यान व योग विधि का उपयोग, विधि का उपयोग करना, ये अपनी घटना कौन सी हो गई, ई वन घटना। और इसका विकल्प है, विकल्प हमारे पास में है रोगी का, रोगी द्वारा दवा, दवा का उपयोग करना। और एक घटना जो हमें पता है, ज्ञात है, और एक घटना है रोगी का दिल के दौरे से ग्रसित होना, रोगी का दिल के दौरे से ग्रसित, ये अपने पास में कौन सी घटना हो जाएगी, ए घटना हो जाएगी। अब हमें जरूरत पड़ेगी प्रोबेबिलिटी निकालनी है ई वन घटना की और हमें निकालनी है प्रोबेबिलिटी ई टू घटना की, क्योंकि बेज में इसकी जरूरत पड़ेगी। और हमें प्रायिकता निकालनी है, प्रोबेबिलिटी निकालनी है ई वन ए, अर्थात ये भी पढ़ना आना चाहिए कि रोगी क्या है, रोगी है वो किस क्या है, रोगी ध्यान व योग विधि का उपयोग करता है तब रोगग्रस्त होने के दिल का दौरा पड़ने की उसकी प्रायिकता। और यहाँ पे हमें प्रायिकता निकालनी है प्रोबेबिलिटी योगी दवा लेता है तब उसके दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता, योगी ध्यान और योग करता है तब उसके दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता, योगी दवा लेता है तब उसके दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता। ये हमें क्वेश्चन में जरूरत पड़ेगी और यहाँ पे इस चीज़ को निकालना इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखो, अब हमें क्वेश्चन में पूछा है प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि व्यक्ति क्या है, रो दिल के दौरे से ग्रस्त है, ये घटना हमें दे रखी है, दिल के दौरे से ग्रस्त है, तो ये ए। तब हमें क्या करना है, उसकी निकालनी है प्रायिकता कि रोगी द्वारा ध्यान योग विधि का उपयोग किए जाने की प्रायिकता, अर्थात ये हमें प्रायिकता निकालनी है। यहाँ तक बात तो क्वेश्चन के हिसाब से समझ में आ जाती है और यहाँ तक समझ में आ गया तो क्वेश्चन सोल्व हो गया हमारा, क्योंकि हमें ये क्वेश्चन, ये घटनाएँ लेना है और घटनाएँ कैसे लेना है उसके बारे में हमें इस प्रकार ये समझ लेना है कि इसका विकल्प मिल रहा है, अर्थात ये सैंपल स्पेस का विभाजन हो रहा है, तो ऐसे अपन क्वेश्चन को समझ लेते हैं। अब यहाँ पे देखो, इनकी प्रायिकता के लिए अपन क्वेश्चन के हिसाब से देखते हैं, तो इनकी प्रायिकता के लिए कह रखा है कि किसी भी समय रोगी इन दोनों, दोनों में से किसी एक विकल्प का चयन करता है। ये दिया हुआ है कि इस विकल्प का क्या करता है, वो चयन करता है। अर्थात अपन बात करें कि किसी भी समय तो 50-50% है, अर्थात इनकी प्रायिकता क्या हो जाएगी, 1/2 और 1/2। क्यों हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे साफ दिया हुआ है किसी भी समय रोगी इन दोनों में से किसी एक विकल्प का चयन करता है, अर्थात यहाँ पे दोनों की दोनों विकल्प में से एक करेगा तो 50-50% है और 50% होने पे इनकी प्रायिकता क्या हो जाती है, 1/2, 1/2। तो इनके मान अपने पास में 1/2 और 1/2 प्राप्त हो गया, ये ध्यान रखिएगा बच्चों। आगे पढ़ते हैं, मान लीजिए किसी रोगी को दिल का दौरा पड़ने की संयोग, और संयोग को ही अपन क्या कहते हैं, संभावना, एक ही बात है ये, पहले भी अपन बात कर चुके हैं, ऐसे क्वेश्चन में आया था संयोग या उसको बोलते हैं संभावना। और कोई भी घटना के घटित होने की संभावना को ही अपन क्या कहते हैं, प्रायिकता कहते हैं। अर्थात यहाँ पे प्रायिकता दे रखी है, ये प्रायिकता का मान किसी रोगी के दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता का मान 40% है।
ये मान लिया जाता है कि ध्यान और योग विधि का दौरा पड़ने के खतरे को 30% कम कर देता है और दवा द्वारा खतरे को 25% कम किया जा सकता है। तो किसी भी समय रोगी इन दोनों में से किसी का, अर्थात यहाँ तो 50-50% विकल्प है, तो ये दोनों समय एक एट ए टाइम में 50-50% है, दोनों में से एक लेगा, अर्थात 50 एक इसका चुनाव करेगा तो 1/2, इसका भी करेगा तो 1/2 है। अब यहाँ पे 40% है और खतरे को कम कर लेता है 30%, और यहाँ से दवा से खतरे को कितना कर लेता है, 25% कम कर लेता है। तो अर्थात मैं यहाँ पे ऐसे कहूँ, यहाँ पे समझने के लिए देखिए, तो हमें ये निकालना है व्यक्ति क्या है, व्यक्ति ध्यान और योग से अपने क्या करता है, दवाई ले लेता है, अर्थात ध्यान और योग, रोगी ध्यान और योग के उपयोग करता है तब उसके दिल का दौरा पड़ने की संभावना, अर्थात उसकी प्रायिकता, तो उसकी प्रायिकता लेनी है तो यहाँ पे 40% है, देखिए ये 40%, और बच्चों यहाँ पे कर रहा है कि वो 30% तक को कम कर देता है, ये 40% की ये है, परंतु क्या करता है वो इसकी सहायता से, इस घटना से ध्यान और इससे क्या करता है, तो बच्चों ये इतने तो थी जब ये क्या करता है दिल का दौरा पड़ता है, ये दिल का दौरा पड़ता है तब, परंतु ये बात क्या कर रहा है, कम कर रहा है उस खतरे को, अर्थात मैं कहूँ कि ये क्या कर रहा है, कम कर रहा है, इसको कितने, इसका 40% का कम कर रहा है, अर्थात 40 इंटू यहाँ पे इसका 30% इसका कम कर रहा है, 30 अपॉन हंड्रेड, ये परसेंटेज। ये इसको क्या, यही समझने की जरूरत थी कि यहाँ पे क्या है 40% ये खतरा था, ये तो नॉर्मल था 40% खतरा यहाँ पे सिंपल, परंतु ये क्या कर रहा चाह रहा है, ये तो सिंपल दौरा दौरा पड़ेगा, परंतु अगर वो योग कर लेता है तो उस खतरे को, इस खतरे को क्या कर लेता है, कम कर लेता है, अर्थात दौरा पड़ने की संभावना कम हो जाती है, कम हो जाती है। तो अपन यहाँ पे लिख रहे हैं कि ये कम कितनी होगी, इसका 30%, इस ये तो ये संभावना है ना, तो इसका 30% की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे अपन लिखेंगे, बस ये समझने की जरूरत थी। तो ये 40 माइनस चालीस इंटू तीस बटे सौ परसेंटेज, तो इसको अपन लिख सकते हैं 40 माइनस यहाँ से कट गया तो ये 12 परसेंटेज इज इक्वल टू ये 28 परसेंटेज। तो यहाँ पे अपने पास प्रायिकता हो जाएगी 28 परसेंटेज, या इसको अपन लिख सकते हैं 28 बटे सौ बराबर, या इसको अपन लिख सकते हैं 0.28। तो यहाँ पे तो प्रायिकता अपने पास प्राप्त हो गई, यहाँ पे zero point two eight. ये इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे आप सीधा अगर आपने सीधा 40 परसेंट कर दिया या 30 परसेंट कर दिया तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। 40 परसेंट तो रोगी के दिल का दौरे पड़ने की संभावना है, ये प्रायिकता है, और उसको कम कर रहा है योग से 30 परसेंट, इसको कम कर रहा है, तो हमने वही किया है कि इसको कम किया है। 40 परसेंट की थी ये संभावनाएँ तो उसको कम किया ध्यान से, और तो इसकी इसमें कम हो रहा है, 40 परसेंट में कम हो रहा है 30 परसेंट, अर्थात यहाँ पे हमने यहाँ लिया तो ये कितना उसकी प्रायिकता हो जाएगी। अगर वो क्या करता है, योग करता है, ध्यान करता है, तब उसके दिल का दौरा पड़ता है, तो इतनी परसेंट उसकी प्रायिकता होती है। अब बात करते हैं दूसरे पार्ट की, प्रोबेबिलिटी ई टू ए, ये भी ऐसे ही है बस। अब तो ये समझ में आ गया तो अब ये तो समझ में आ ही गया। 40 परसेंट क्या है, दिल का दौरा पड़ने की संभावना है, दवा ले लेता है तो इस खतरे को क्या कर लेता है, 25 परसेंट तक वो टाल देता है, अर्थात कम करता है। तो ये 40 परसेंट तो थी, अगर ये नहीं लेता तो 40 परसेंट थी, परंतु ये करने से उस खतरे को 25 परसेंट कम कर दिया। अर्थात यहाँ पे भी बात करेंगे, ये 40 परसेंट तो थी तो इस खतरे को वो दवाई से कम कर दिया। कितना किया, इस 40 परसेंट के खतरे को, 40 परसेंट के खतरे को 25 बटे सौ इतना परसेंटेज कम कर दिया उसने, इज इक्वल टू चालीस माइनस चालीस इंटू पच्चीस बटे सौ, और यहाँ पे परसेंटेज लगा देते हैं और इसको अपन हल कर लेते हैं। तो ये फोर्टी और यहाँ से देखिए चार बार तो ये दस हो गया, तो यहाँ पे अपने पास में दस, ये परसेंटेज इक्वल टू थर्टी परसेंट। अर्थात योगी क्या करता है, दवाई लेता है तब दिल का दौरा पड़ने की संभावना तीस परसेंट थी, और यहाँ पे योग करता है तो उसकी संभावना क्या थी, अट्ठाईस परसेंट थी। ये बात यहाँ से इस बात कहने का मतलब ये था, चालीस परसेंट तो थी, सिंपल रूप से इसको कम कर लिया दस परसेंट, इसके दस परसेंट कम किया, यानी कि यहाँ पे तीस परसेंट का इसका बात करें कितना दस परसेंट हो जाएगा, तो यहाँ पे तीस आ जाएगा, अर्थात अट्ठाईस हो गया था, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे तीस हो जाएगा। तो इसकी अपन प्रायिकता निकाल लेते हैं, परसेंटेज को चेंज कर लेंगे। दवा लेता है तब दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता हो जाएगी अपने पास में तीस बटे सौ, या अपन लिख देंगे जीरो पॉइंट थ्री जीरो। और अब अपन क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं, अर्थात अब देखिए प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि उसको क्या पड़ता है, ए, ए घटना है और ई वन, इसकी हमें प्रायिकता निकालनी है, क्योंकि यहाँ पे ए घटना क्या लिया, दिल का दौरा पड़ता है, और दिल का दौरा क्या है, तो रोगी द्वारा ध्यान और योग का उपयोग करे तब उसकी क्या प्रायिकता है। तो योगी को क्या पड़ता है, ध्यान, यहाँ पे दिल का दौरा पड़ता है और तब क्या करना है उसको, ध्यान और योग से इसका दिल का दौरा पड़े उसकी प्रायिकता, अर्थात probability E one probability E one A upon ये ऐसे कैसे probability E one probability E one A plus प्रायिकता ई टू गुणा प्रायिकता ए अपॉन ई टू, और ये पढ़ना भी आना चाहिए। इसका मतलब क्या है, ई वन घटना की प्रायिकता। ई वन घटना हमने क्या लिया है, ध्यान और योग के माध्यम से जो करता है घटना है उसकी प्रायिकता। यहाँ पे ध्यान और योग करता है तब दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता। यहाँ पे तो वही है, यहाँ पे ई टू घटना की प्रायिकता, ई टू घटना दवाई लेता है उसकी प्रायिकता, और यहाँ पे दवाई लेता है तब उसके पास में रोग अर्थात यहाँ पे दिल का दौरा पड़ने की प्रायिकता। और हमें इसका मतलब है कि उसको दिल का दौरा पड़ता है कब, जब वो ध्यान और क्या करता है यहाँ पे योग करता है, तब उसकी क्या प्रायिकता होती है, तो वो ज्ञात करना। इसका मान यहाँ पे एक बटा दो ही है गुणा, ये मान अपन निकाल चुके हैं यहाँ पे, देखिए ये मान यहाँ पे निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे zero point two eight, zero point two eight upon, ये ऐसे कैसे रहेगा, तो इसको तो अपन ऐसे कैसे वन बाई टू गुणा zero point two eight plus ये इसका मान एक बटा दो ही हुआ था इंटू ये देखो इसका मान आपने यहाँ पे प्राप्त किया था, ये रख देंगे अर्थात ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो। अब यहाँ पे भी देखिएगा एक बटा दो और यहाँ से एक बटा दो कॉमन ले लेंगे तो वो तो कट जाएगा, तो यहाँ पे अपने पास प्राप्त होगा पॉइंट अट्ठाईस अपॉन पॉइंट अट्ठाईस और यहाँ पे प्लस पॉइंट तीस is equal to point two eight upon, यहाँ पे अपन इसको जोड़ लेते हैं तो अपने पास प्राप्त होएगा पॉइंट फाइव एट, ये कैंसिल हो जाएगा इज इक्वल टू, अब यहाँ पे अपन काटना चाहें तो काट सकते हैं, तो देखिए पहले काटते हैं अपन, दो से काटेंगे तो यहाँ पे चौदह और दो से काटेंगे तो ये दो और ये नौ, नौ दूनी अठारह, तो यहाँ पे चौदह बटे ट्वेंटी नाइन, तो ये अपने पास प्रायिकता प्राप्त हो गई, प्रोबेबिलिटी दिल का दौरा पड़े और ध्यान और दिल का दौरा पड़ता है कब, जब वो ध्यान और योग करता है उसकी प्रायिकता ये प्राप्त हो गई। और बच्चों यहाँ पे अगर अपन ऐसे न करके इसको थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हैं, वैसे सबसे बेस्ट यही है, यहीं पे थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, वो सीधा ही यहाँ पे कैसे भी कर सकते हैं वो भी देखो यहाँ पे। और दूसरे तरीके में अपन क्या कर सकते हैं, बस यहीं पे थोड़ा सा चेंज है, तीस परसेंट क्या कर रहा है यहाँ पे हमने तीस परसेंट ले लिया, अर्थात वहां पे खतरे को तीस परसेंट कम कर रहा है। तो इसी चीज को मैं अगर ऐसे लिखता हूँ कि खतरे को यहाँ पे तीस परसेंट कम कर रहा है, इस प्रकार ले लें अपन कि यहाँ पे कि ये खतरे को तीस परसेंट कम कर रहा है, अर्थात सौ परसेंट खतरा था तो तीस परसेंट हमने कम कर दिया, तो ये खतरा कितना हो गया अभी सत्तर परसेंट हो गया। अर्थात ये चालीस परसेंट क्या था, चालीस परसेंट तो वहां पे दिल का दौरा पड़ने की क्वेश्चन में थी, तो ये तीस परसेंट क्या कर रहा है उसको कम कर रहा है, तो हमने इसको सत्तर परसेंट ले लिया, अर्थात यहाँ से सत्तर परसेंट हो जाएगा। और ये सत्तर परसेंट किसका है, चालीस का, या इसका सत्तर परसेंट निकालना है तो यहाँ पे सत्तर ये निकाल देंगे, सत्तर परसेंट किसका है, चालीस का ही है, तो ये चालीस का सत्तर परसेंट हो जाएगा। तो अर्थात अपने पास में प्राप्त हो जाएगा चालीस इंटू सत्तर बटे सौ परसेंटेज। तो अपन यहाँ से भी लिखेंगे तो ये देखो कट गया, तो यहाँ पे भी अपने पास में 28 परसेंटेज आएगा। तो यहाँ से भी अपने पास में 28 परसेंट ही आया था और यहाँ से भी ऐसे ही आया था, क्योंकि यहाँ पे क्या किया 30 परसेंट ये खतरा कम कर सकता है, कम करता है। तो खतरा कितना रहेगा, खतरा तो यहाँ पे 70 परसेंट कब रहेगा, वह योग और ध्यान से, योग और ध्यान करता है तो 70 परसेंट है खतरा। अब 70 परसेंट किसका है, 40 परसेंट का, अर्थात 40 इसी का तो है ना 70 परसेंट, इसी का तो हमें 40 परसेंट का है। तो रोगी का दिल का दौरा पड़ने के संयोग कितना प्रायिकता चालीस परसेंट है, तो यहाँ पे इसका 70 लेना है हमें, 40 परसेंट का 70 कितना आएगा वो हमने ले लिया, तो भी 28 परसेंट ही आ रहा है। तो इस प्रकार से अपन यहाँ से भी ले सकते हैं और इस प्रकार वहाँ पे भी करेंगे तो वहाँ पे क्या है, कितना परसेंट कम कर रहा है, 30। देखो दूसरे वाले में हमारे पास में 25 परसेंट कम कर रहा है, तो यहाँ पे भी अपन लिख सकते हैं कि ये 100 परसेंट था खतरा, इसमें 25 परसेंट हमें कम कर रहा है, तो ये 75 परसेंट खतरा है। कब से, दवा से। तब ये इतना परसेंट होगा, इतना कम कर रहा था तो अभी ये खतरा इतने परसेंट है, अर्थात ये कितने पे था, 40 का हमें निकालना इतना परसेंट लेना है, तो ये पिचहत्तर बटे सौ परसेंटेज। तो यहाँ पे भी अपने पास में प्राप्त वही हो जाएगा, पच्चीस तीस पिचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तो यहाँ से देखो अपने पास में 10, तो ये भी 30 परसेंट प्राप्त हो गया। तो कैसे भी कर सकते हैं आप, दोनों तरीका बात वही है जो यहाँ पे समझी है वही बात यहाँ पे है, बस यहाँ पे वो चीज़ को हमने घटाया यहाँ पे कर दिया और यहाँ पे इस चीज़ को करके चेंज करके वहाँ पे ऐसे कर लिया, बात वही है। परंतु क्वेश्चन को समझना ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन में यहाँ पे थोड़ा हमें हिंट दे रखा था, कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन था। सीधा हमने चालीस परसेंट ले लिया तो गलत हो जाएगा, तीस परसेंट ले लिया तो गलत हो जाएगा, क्योंकि रोगी का दिल का दौरा पड़ने की जो प्रायिकता है वो ये है। फिर आगे की मान लीजिए कि ध्यान और योग से दिल का दौरा पर खतरे को तीस परसेंट कम कर लेता है, दवा से खतरे को पच्चीस परसेंट कम कर लेता है। तो यहाँ पे अपने पास में प्रोबेबिलिटी क्या है, ई वन घटना ई टू घटना, तो ये ले लिया हमने। इनकी प्रायिकता तो ये दोनों समान है, अर्थात दोनों में से कोई एक विकल्प चुनता है तो अपने पास दो विकल्प है, तो अपना फेवर में एक विकल्प एक बटा दो, एक बटा दो, अर्थात फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। तो उनकी प्रायिकता तो हमें यहाँ पे एक बटा दो, एक बटा दो ले ली थी, प्रोबेबिलिटी ई वन और प्रोबेबिलिटी ई टू की। अब हमें प्रायिकता निकालनी थी किसकी, यहाँ पे इनका तो एक बटा दो निकालनी थी, इनकी प्रायिकता के लिए हमें यूज में करना था, अर्थात क्या है, इवन घटना हमने लिया है, ध्यान और योग से रोगी ध्यान और योग का उपयोग करता है तब उसका दिल का दौरा पड़े, योगी दवा लेता है तब उसको दिल का दौरा पड़े, और इस चीज़ के लिए यहाँ पढ़ना पड़ेगा, तीस परसेंट कम करता है, पच्चीस परसेंट कम करता है, अर्थात ये बातें आप इसको समझने के लिए यहाँ से अपन इसको चालीस परसेंट, तो ये चालीस परसेंट तो दिल का दौरा पड़ने की संभावना है, तो यहाँ पे वो तीस परसेंट कम करता है, तो किसको कम करता है, इसका चालीस परसेंट, तो वो कम हो जाएगा ना, ज़्यादा थोड़ी होगा। अगर कम योगा कर रहे हैं तो बीमार होने के चांस कम है, तो इसलिए माइनस लगाया, तो इसलिए अपना, और किसका है 40 का, तो यहाँ पे हमने 40 परसेंट का 30 परसेंट उसको माइनस करेंगे तो ये अपने पास में 28 परसेंट आ जाएगा। इसी प्रकार इसका अपने पास में कितना आ जाएगा, 30 परसेंट आ जाएगा, और फिर अपन उसको प्रायिकता चेंज कर लेंगे तो अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज हमने इस सेशन में देखा कि विविध प्रश्नावली प्रश्नावली 13 के प्रश्न संख्या 11 से लेकर के प्रश्न संख्या 13 तक के प्रश्नों को हल किया है। बच्चों ने सेशन में हम प्रश्नावली 13 विविध प्रश्नावली के प्रश्न संख्या 14 और उसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।